अब ढाई से तीन महीना में आप कैसे तैयारी करेंगे? मुश्किल से बीस टॉपिक होगा, पच्चीस टॉपिक होगा, उस टॉपिक का लिस्ट आपको दे दिया जाए। मेरा जो टारगेट रहेगा वो सेवेंटी फाइव डेज का एक टारगेट रहेगा कि आपको। साथियों जय हिंद, मैं अजय गुप्ता आपको इस चैनल के माध्यम से हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। दोस्तों आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। खुश होने का कारण भी है क्योंकि आज से ठीक एक महीना पहले मैंने इस चैनल के माध्यम से वीडियो डालना शुरू किया था। जब शुरू किया था उसमें बिल्कुल जीरो सब्सक्राइबर से शुरू किया था और आज एक महीना के अंदर आप लोगों ने एक हज़ार सब्सक्राइबर जो है वो पूरा कर दिया। आप लोग का ये प्यार, आप लोग का ये सपोर्ट देख करके बहुत ज़्यादा मैं खुश हूँ। और खुश होने का जो कारण है वो इसलिए क्योंकि मैं कभी उम्मीद नहीं किया था कि इतनी जल्दी मुझे इतनी सपोर्ट मिलेगी। तो अब लगने लगा कि नहीं यार, जो अभी तक जो काम किया जा रहा था, क्योंकि ये जो वीडियो मैं अभी अभी तक जो वीडियो मैं इस चैनल के माध्यम से जो डाल रहे थे वो दोस्तों वो पार्ट टाइम ही मेहनत कर पाते थे, क्योंकि आपको पता है कि ड्यूटी भी करना होता था, ठीक है, और कुछ कुछ थोड़ा बहुत है अपना भी देखना, काम वाम करना पड़ता था। उसके बाद जो कभी कभी टाइम बचता था तो कभी कभी टाइम नहीं बचता था, तो एक दो दिन वीडियो भी नहीं जा पाती थी। तो जो बीच में मुझे कभी कुछ आधा घंटा एक घंटा टाइम मिला तो जैसे तैसे वीडियो शूट करके डाल देते थे। उसमें कोई आ, मतलब ऐसा कोई टाइम निकलता निकाल नहीं पाते थे। रात होता था तो रात में ही शूट कर दिया जाता था, जब होता था तब शूट कर दिया जाता था। इसलिए क्वालिटी भी देखते होंगे कि बहुत ज़्यादा क्वालिटी भी नहीं दे पा रहे थे। तो अब लगने लगा कि नहीं यार, मुझे इतनी ज़्यादा अगर प्यार मिल रही है तो क्यों ना मेहनत किया जाए। तो दोस्तों आज मैं इतना ज़्यादा खुश हूँ कि लगने लगा कि नहीं अब थोड़ा सा मतलब अपने आप को एडजस्ट करके और आप लोग के पीछे समय दिया जाए। तो दोस्तों अभी तक जो वीडियो गई थी और अब जो जाएगी उसमें से बहुत ज़्यादा फर्क पड़ने वाला है, क्योंकि अब जो है जो भी मेरे पास समय बचेगा उस समय को सिर्फ और सिर्फ आप लोग के लिए तैयार करने वाले, यानी आप लोग का जो कंटेंट है, आप लोग को क्या चाहिए वैसे कंटेंट को तैयार करने में अब हम समय देने वाले हैं। तो आज के बाद से लग जाइए पूरी तरह से मेरे साथ, क्योंकि हम इस चैनल के माध्यम से आपको पूरी तरह से गाइड करेंगे। यहाँ पे जो भी SSC GD से रिलेटेड जितनी भी जानकारियाँ हो सके या फिर और एग्जाम की तैयारियाँ, मतलब जो वैकेंसी आती है, इन्फॉर्मेशन होती है, उसकी हर चीज़ को जानकारी हम इस चैनल के माध्यम से देते रहेंगे। फिलहाल SSC GD पे लगे हैं, जब तक SSC GD का एग्जाम नहीं हो जाता तब तक आगे कुछ अभी देखना नहीं है। फिलहाल SSC GD के लिए भी जुड़िए हमसे। हम यहाँ पे तैयारी करवाने के लिए नहीं बोल रहे दोस्तों क्या करके मेरे से पढ़िए, नहीं, समय उतना नहीं है कि हम आप लोग को यहाँ पे पढ़ा सकें, लेकिन मैं कुछ गाइड करूँगा और वैसा गाइड करूँगा जो बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद हम आपको मतलब दो मिनट का जो वीडियो बनेगा ना उसके लिए मुझे चार से पाँच घंटा का मेहनत करेंगे तब हम दो मिनट का वीडियो आपको देने वाले हैं। तो बोलेंगे सर ऐसा क्या कंटेंट होगा, तो आप लास्ट तक बने रहिए, तब आपको पता चलेगा कि मैं करना क्या चाह रहा हूँ आप लोग के लिए इस चैनल के माध्यम से।
उससे पहले कि एक बार और रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और ख़ुद सब्सक्राइब नहीं किए अगर आप देख रहे हैं तो सब्सक्राइब आप कर लीजिए और कोशिश कीजिए कि कम से कम दस लोगों को आप ज़रूर शेयर करें, ये ग्रुप में शेयर कर दें, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो का जो टारगेट मेरी रख रहे हैं, क्योंकि अगर आप लोग अगर ऐसा चाहेंगे जो मैं आज करने जा रहा हूँ वो आप लोग की सहमति के बाद ही करूँगा। अगर लगता है कि नहीं हाँ सच में ऐसा होना चाहिए तो मैक्सिमम लोगों का जो comment होगा, मैक्सिमम लोगों को मतलब भेजना है और उन मैक्सिमम लोगों का हम comment देखेंगे, उसके बाद लगे कि नहीं सच में आप लोग को ये ज़रूरी है। अगर ऐसा होगा तो मैं आज से मैं अपने आप को प्रॉमिस करता हूँ, आप लोग के सामने प्रॉमिस करता हूँ कि आप लोग के पीछे बहुत ज़्यादा मेहनत करने वाले हैं, बहुत ज़्यादा समय देने वाले हैं। तो चलिए बताते हैं, फिर अंत में हम आपको और बात करेंगे। मैं बताता हूँ कि हम करना क्या चाह रहे हैं आप लोग के लिए। देखिए अभी आप तैयारी कर रहे हैं, समय बहुत कम है आपके पास। अगर देखिएगा दोस्तों तो कितना है, दिसंबर है, जनवरी है, फरवरी मान लीजिए, यानी मान लीजिए ढाई से तीन महीने का समय आपके पास बचा हुआ है एग्जाम के लिए। अब ढाई से तीन महीना में आप कैसे तैयारी करेंगे, कुछ नहीं पता चल रहा होगा, अनबैलेंस हो रहे हैं। तो मैं वही चीज़ को आज गाइड करने वाला हूँ। दोस्तों मैं करना क्या चाहता हूँ, पढ़ना आप ही को पड़ेगा, कोई पढ़ नहीं देगा आपके लिए, लेकिन मैं आपको जो पढ़ाई का जो रास्ता है उसको थोड़ा आसान बनाना चाहता हूँ, आपको पूरा रास्ता तैयार करके दे देना चाहता हूँ और आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ उसमें चलना है। तो क्या करने वाले हैं, तो सुनिए, आज से मैं करना क्या चाहता हूँ कि सबसे पहले जीके को उठाते हैं। और जीके में क्या कि जीके में अभी तक कौन से टॉपिक से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा है, ये कोई हम अंधा में या फिर किसी का वीडियो देख करके किसी का नोट्स तैयार करके मैं नहीं करने वाला हूँ। मैं खुद SSC GD का अभी तक जितना भी एग्ज़ाम का क्वेश्चन आया है उसका क्वेश्चन बैंक लेके आया हूँ। उस क्वेश्चन बैंक को पहले हम पूरा का पूरा पढ़ना है हमें, और पढ़ने के बाद हमें देखना है कि जैसे अभी सबसे पहले मेरा टारगेट है स्टैटिक जीके का, क्योंकि SSC GD में सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछा गया स्टैटिक जीके का पूछा गया है, फिर हिस्ट्री, फिर ज्योग्राफी, पॉलिटी, इस तरह करके एक एक करके टोटल का टारगेट है। तो पहले स्टैटिक जीके का हम उठाएंगे कि स्टैटिक जीके में अभी तक कितने टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जा गया है, किस किस टॉपिक से आपको पढ़ना है। दोस्तों जैसे भी आपको समय कम है तो आपको पता नहीं चल पा रहा होगा कि हम पढ़े क्या, तो मैं बस उसी को रास्ते को बनाना चाहता हूँ कि यार ऐसा क्यों ना हो कि हम अभी जितना भी स्टैटिक जीके का क्वेश्चन आया है उस टॉपिक को कलेक्ट किया जाए, पूरा का पूरा पहले हम पूरा उसको पढ़ डालें कि अभी तक पूछा क्या क्या, कौन सा कौन सा टॉपिक से क्वेश्चन पूछा है। उसके लिए दोस्तों हम पूरा पहले पढ़ेंगे तब हम आपको बताएंगे। ऐसे नहीं सोचिएगा कि हम किसी का वीडियो देख करके या फिर आ, किसी का जो नोट्स है उसको वो जो बनाया था उसी को कॉपी कर दिया, नहीं नहीं वो काम हम करने वाले नहीं है। अगर वो करना होता तो कब का कर दिया रहते। आज से हम इसलिए बोले ना कि आप लोग को दो मिनट का वीडियो देंगे, लेकिन उसके लिए पाँच छः घंटा का मेहनत रहेगा, तब हम दो मिनट का वीडियो देंगे। बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं होने वाला, बस दो से तीन मिनट का वीडियो होगा हर टॉपिक के लिए। तो स्टैटिक जीके का जितना भी अभी तक एग्जाम हुआ है SSC GD का, उसमें से किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गया है, मुश्किल से बीस टॉपिक होगा, पच्चीस टॉपिक होगा, उस टॉपिक का लिस्ट आपको दे दिया जाए और दो से तीन दिन आपको टारगेट रहेगा कि स्टैटिक जीके को पूरा पूरा पढ़ डालिए। हम यहाँ से आपको बोलते रहेंगे कि आपको इतना आज का होमवर्क है कि आपको इतना टॉपिक पढ़ के आना है। फिर इस तरह से पॉलिटी को उठा लिया जाएगा कि पॉलिटी में अभी तक कितने किस किस टॉपिक से क्वेश्चन ज़्यादातर पूछा गया। अभी एक दो है तो उतना देखिए समय कम उतना को छोड़ दिया जाए, वो आपको अगर समय बचेगा तो लास्ट लास्ट में हम लोग कर लेंगे। अभी फिलहाल हमको देखना है कि सबसे ज़्यादा किस टॉपिक से पूछी गई है क्वेश्चन या पूछे जाने की संभावना है, या फिर हाल फिलहाल के एग्जाम में कौन सा टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, एसएससी द्वारा, एमटीएस है, दिल्ली पुलिस है। तो उस तरह से टॉपिक वाइज आपको क्या कर दिया जाए, लिस्ट दे दिया जाए। आपको हम वीडियो में बोलते रहेंगे एक एक टॉपिक को आप कॉपी में नोट कर लीजिएगा। और ये मेरा जो टारगेट रहेगा वो सेवेंटी फाइव डेज का एक टारगेट रहेगा कि आपको सेवेंटी फाइव डेज हम लगातार गाइड करते रहें और आपको तब तक ना रुकें जब तक कि आपको एग्ज़ाम ना हो जाए। जीके के बाद पूरा साइंस, फिजिक्स, केमिस्ट्री जितना भी है, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, हर चीज़ को हम एक एक दिन में प्रत्येक दिन एक एक टॉपिक को कंप्लीट करते जाएंगे। मैथ में कौन सा कौन सा टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गया अभी तक, और अगर टॉपिक से पूछा गया किस टाइप का भी क्वेश्चन बार बार पूछा जा रहा है उसको भी देख लेना है। उसके लिए हम पूरा का पूरा क्वेश्चन बैंक प्रीवियस ईयर्स का देखने के बाद हम बनाएंगे, इसे नहीं कि अंधे में हम तीर मार देना है। तो बोलिए क्या आप लोग को ये तरीका सही लगा? क्या लगता है कि आप लोग को ऐसा होना चाहिए? अगर लगा कि लग रहा है कि आप लोग को नहीं ऐसा सच में होना चाहिए, हम लोग को एक सही गाइडेंस मिलना चाहिए कि नहीं पढ़ने का जो एक ट्रैक तैयार हो जाए कि हमको इसी ट्रैक पे चलना है। उसके बाद फिर एक टारगेट और मेरा क्या रहेगा, देखिए हम पहले बोले कि हम यहाँ से पढ़ा तो नहीं सकते हैं, हम जो जो टॉपिक बताएंगे उस टॉपिक को फिर पढ़ना कहाँ से है। जो हम अभी स्टैटिक जीके की बात कर रहे हैं, हाँ, इसी तरह से हर टॉपिक की बात करेंगे। तो फिलहाल स्टैटिक जीके की बात करेंगे तो फिर जैसे हम जो जो टॉपिक बताएं आप बोलेंगे सर पढ़ेंगे कहाँ से, ये भी तो बात है ना। तो आपको फिर पढ़ना कहाँ से है, क्या ऑनलाइन पढ़ना है, ऑफलाइन पढ़ना है, वो भी हम यहाँ पे चर्चा कर लेंगे। लेकिन आज पहले सबसे पहले आपका काम क्या है कि इस वीडियो को इस वीडियो को इतनी शेयर कीजिएगा, इतनी शेयर कीजिएगा कि मैक्सिमम लोगों के पास पहुँच जाए। और मैक्सिमम लोगों के पास पहुँचने के बाद मैक्सिमम लोगों का कंसेंट आना चाहिए, सहमति आना चाहिए कि हाँ सच में ऐसा हमें चाहिए और सच में ऐसा मुझे ज़रूरत है। अगर है तभी हम बनाएंगे, ना फिर कहने के लिए। जब अगर आप नहीं देखेंगे तो फिर दोस्त हम उतना मेहनत कर नहीं पाएंगे, उतना समय है नहीं। मैं नींद को और जो जो काम है सब कुछ छोड़ करके मेहनत करना चाह रहा हूँ कि यार चलो दो तीन महीना अभी पूरा जी जान लगा करके मेहनत कर लें। अभी मैं छुट्टी भी जानी है तो और समय थोड़ा सा मिल जाएगा तो आप लोग के प्रति समय दे देंगे, कहीं कुछ घूमने फिरने का नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आप लोग के पीछे समय दे दिया जाएगा अगर आप लोग सहमत होते हैं तो। अगर सहमत हैं तो मैक्सिमम लोगों को शेयर कीजिए और मैक्सिमम लोगों को शेयर करने के बाद comment कर देना है कि हाँ सच में ऐसा ज़रूरत है, तभी फिर मुझे जोश मिल पाएगी, तभी मुझे ऊर्जा मिल पाएगी, तब लगेगा कि हाँ सच में ऐसा ज़रूरत है, तब हम ऐसा कर पाएंगे दोस्तों, नहीं तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है। अब सौ दो सौ लोग देखेंगे फिर हमको कोई मतलब नहीं निकलता है कि ऐसे लोग को मतलब शायद ज़रूरत नहीं है तभी लोग शेयर नहीं कर रहे हैं या फिर तभी लोग रिस्पॉन्स नहीं दे रहे हैं। अगर ज़रूरत है भाई तो रिस्पॉन्स तो मिलना चाहिए, तो रिस्पॉन्स दीजिए। और मैं ये इंतज़ार करूँगा, कल नहीं यानी आज देखिए फ्राइडे है, आज आपको वीडियो मिल रही है, कल मैं आपका इंतज़ार करूँगा यानी सैटरडे को, और सैटरडे को इंतज़ार करूँगा कि आप सैटरडे को कम से कम नहीं तो दस हज़ार लोगों के पास मतलब व्यूज पहुँचा दें या मैक्सिमम शेयर कर दीजिए। बोले दस हज़ार अभी नया नया चैनल में कहाँ जाएगा यार, भाई मेरा वीडियो भी तीस हज़ार तक पहुँचने वाला है, वीडियो बहुत मतलब दूर तक पहुँच चुकी है, बस इसको भी आप पहुँचा दीजिए। और अगर पहुँचा देते हैं दोस्तों तो मैं प्रॉमिस करता हूँ कि आप लोग के प्रति इतना ज़्यादा मेहनत करूँगा कि आप भी नहीं सोच पाएंगे कि सच में इतना कोई मुझसे मतलब निस्वार्थ भाव से मेहनत किया जा रहा है। क्योंकि जब मुझे इतनी जल्दी support मिली आप लोग से ना, तो मुझे एक अंदर से लगा कि यार सच में कुछ लोगों की ज़रूरत है, सच में हम कुछ और लोगों के लिए मेहनत कर पाएंगे, तो फिर क्यों ना करें। थोड़ा बहुत जो समय हमको लगा कि नहीं हम समय को एडजस्ट कर लेंगे और हम इन लोग के प्रति अपना समय दे सकते, तो भाई हम देने के लिए तैयार हैं, बस अपना आप हमें रिस्पॉन्स दे दीजिएगा। तो कल हमें इंतज़ार रहेगा सैटरडे को, यानी आज एक दिसंबर है, कल दो दिसंबर को पूरी तरह से इंतज़ार रहेगा आप लोग को। और परसों यानी तीन दिसंबर को शाम तक आपका रिस्पॉन्स देखने के बाद रात में आपको वीडियो दे दिया जाएगा कि पहले स्टैटिक जीके का, स्टैटिक जीके का देने के बाद फिर एक एक करके सब कुछ दे दिया जाएगा। तो अगर आपको मेरा ये तरीका अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें और comment जरूर कीजिएगा। तो चलिए आज का टारगेट रहेगा कि कम से कम एक हज़ार लाइक इस वीडियो में होना चाहिए और शेयर आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना शेयर कर पाएंगे। जितना शेयर कर पाते हैं कीजिए। आपका प्यार मेरे प्रति, मेरे मत जो भी है भाई बहुत खुश हैं, तो इसी तरह का भरोसा बनाए रखिएगा। मैं आप लोग के प्रति जी जान लगा करके मेहनत करूँगा, जब तक एग्ज़ाम ना हो तब तक आपके साथ हूँ। चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। बाय, जय हिंद।